नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में collar neck design V placket के साथ शेयर करने वाली हूँ। इसके इजी स्टेप्स देखकर बिगनर्स भी इसे इजीली बना सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ collar kurti मैंने कट कर रखी है। collar kurti कैसे कट करते हैं उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस कुर्ती में शोल्डर लाइन सवा सात इंच है और चेस्ट लाइन अड़तीस इंच है। अब हम collar neck के लिए मार्किंग करेंगे। यहाँ गले की चौड़ाई तीन इंच लेनी है। पहले हम तीन इंच पे एक मार्क कर लेंगे। अब देखिए, बैक पैनल को एक इंच ऊंचा कट किया है, तो यहाँ एक इंच लंबा हमें नेक कट करना है और गले की जो चौड़ाई है उसमें चौथाई इंच बढ़ा देना है। तो बैक पैनल में गले की जो मेज़रमेंट है वो रहेगी सवा तीन इंच चौड़ाई और एक इंच लंबाई। अब बैक पैनल को हटा के हम फ्रंट पैनल में कॉलर के लिए नेक की कटिंग करेंगे। यहाँ गले की चौड़ाई तीन इंच है और लंबाई भी हमें तीन इंच रखनी है। यहाँ हम राउंड नेक इस तरीके से मार्क करके और पहले राउंड नेक कट कर लेंगे। अब यहाँ हमें वी प्लेकेट के लिए मार्किंग करनी है, तो पहले हम एक तीन इंच पे मार्क करेंगे और उसके बाद हम फिर से नीचे की तरफ पाँच इंच पे मार्क करेंगे। यहाँ तक हमारा प्लेकेट बनेगा। ऊपर जो मार्किंग की है वहाँ पे इस तरीके से वी शेप में कट लगा दें और आगे की तरफ हमें सीधा कट लगाना है। इस तरीके से पूरी कटिंग हो चुकी है। अब देखिए, प्लेकेट बनाने के लिए मैंने ये उरे पट्टी ली है दो अलग-अलग कलर की और दोनों पट्टियां मैंने तीन इंच चौड़ी ली है। और उरे पट्टियों की लंबाई हमें प्लेकेट के हिसाब से लेनी है। जितनी हमने प्लेकेट लंबी रखी है उससे हमें करीब दो इंच एक्स्ट्रा लंबी कट करनी है। अब इनको लगाने के लिए हम फ्रंट पैनल को उल्टा रखेंगे। अब देखिए, यहाँ से प्लेकेट पर हम इस उरे पट्टी को स्टिच करेंगे। देखिए, जहाँ तक हमने कट लगाया है वहाँ तक हमें स्टिच करना है।
और देखिए यहाँ पर हम इसे एल शेप में कंप्लीट करेंगे। अब दूसरी साइड भी स्ट्रिप लगाएंगे और उसे एल शेप में ही स्टिच करेंगे। दोनों उरे पट्टियों को इस तरीके से प्लेकेट पर लगाना है। अब यहाँ पर दोनों कोनों पर इस तरीके से कट लगा दें। अब इन दोनों उरे पट्टियों में से जो पट्टी आपको अंदर की तरफ रखनी है उसे एक इंच छोटा कर दें। अब इन दोनों पट्टियों को हमें आगे की तरफ घुमा देना है। देखिए इस तरीके से घुमाने के बाद जो पट्टी हमने एक इंच छोटी कर दी है पहले हम उसे स्टिच करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करके और इसे स्टिच कर लें। इसे करीब एक इंच चौड़ा रखना है। देखिए जैसे मैंने दिखाया है उस तरीके से इस प्लेकेट को फोल्ड करके और एक साइड से स्टिच कर लें। एक साइड स्टिच होने के बाद अब जो एक्स्ट्रा है ऊपर की तरफ उसे पहले कट कर लें। अब दूसरे साइड वाली उरे पट्टी को भी हम इस तरीके से फोल्ड करके और यहाँ प्लेकेट बनाएंगे। देखिए इस तरीके से फोल्ड करना है। अब इसे भी हम यहाँ स्टिच करेंगे। इस तरीके से आधे तक स्टिच करने के बाद दूसरी साइड वाली प्लेकेट को अच्छे से सेट कर लें और अंदर की तरफ दबा दें। अब हम आगे की तरफ प्लेकेट को स्टिच करते जाएंगे। अब यह स्ट्रिप की एंड को भी इस तरीके से फोल्ड करके और पूरे में स्टिच कर लें। अब देखिए प्लेकेट को हमें इस तरीके से कंप्लीट करना है। जहाँ तक हमने कट लगाया है वहाँ तक हम इन दोनों स्ट्रिप्स को एक साथ बंद करेंगे। देखिए जहाँ तक कट है वहाँ तक हमें स्टिच करना है और यहाँ इस तरीके से डबल स्टिच करके और प्लेकेट को कंप्लीट करना है।
अब यहाँ दूसरी साइड जो हमने उरे पट्टी लगाई है उसमें भी एक्स्ट्रा हो तो कट कर लें। देखिए वी प्लेकेट हमारा रेडी हो चुका है। उसके बाद हमें तीरे को जोड़ना है। तीरा जोड़ने के बाद अब हम कुर्ती को इस तरीके से फोल्ड करेंगे कॉलर मेज़रमेंट के लिए। यहाँ हमें कॉलर मेज़र करना है कि हमें कितना लंबा कॉलर चाहिए। देखिए इस तरीके से पूरे नेक पर अच्छे से टेप को घुमाते जाएं और मेज़रमेंट लें। यहाँ साढ़े आठ इंच मतलब टोटल सत्रह इंच का हमारा लंबा कॉलर बनेगा। उसके लिए मैंने ये फोल्डेड पेस्टिंग पेपर लिया है, उसे पहले एक पिन से फिक्स कर लें। अब कॉलर की मेज़रमेंट से पहले हम यहाँ एक स्ट्रेट लाइन इस तरीके से खींच लेंगे, जो टेढ़ हो वो निकाल लेनी है। अब तीन इंच तक हम बिल्कुल सीधा लेंगे और आगे की तरफ इस तरीके से हमें कॉलर का शेप देते हुए गोलाई में मार्क करना है। अब इस लाइन को हम इस तरीके से एक बार मेज़र करेंगे, जितना हमें कॉलर चाहिए वहाँ तक मार्क करना है। हम यहाँ साढ़े आठ इंच पे मार्क कर लेंगे। अब उसके बाद हम एक इंच चौड़ा कॉलर बनाएंगे, तो पूरे में हमें इस तरीके से एक इंच पे मार्क कर लेना है। अब पूरा कॉलर का इस तरीके से शेप दे दें। कॉलर को आगे की तरफ आपको इस तरीके से गोलाई में कट करना है। अब पूरी कॉलर की मार्किंग होने के बाद कॉलर को कट कर लें। अब इसके बाद इस कटिंग को हमें कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लेना है। बाहर की तरफ देखिए मैंने फोल्डिंग का एक्स्ट्रा रखा है। अब इसी सेम साइज़ का एक और कपड़ा कट कर लें। अब पहले जिस कपड़े पर हमने पेस्टिंग की है उसे बाहर की तरफ फोल्ड कर लें। फोल्डिंग के बाद अब जो हमने सेम साइज़ का कपड़ा लिया है उसके ऊपर रखकर यहाँ कॉलर को हम स्टिच करेंगे। इस तरीके से पूरा कॉलर स्टिच होने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लें। देखिए अंदर की तरफ हमें इस तरीके से कटिंग कर लेनी है। पूरी गोलाई पर हम छोटे कट लगाएंगे। अब देखिए जो हमने नीचे की तरफ एक्स्ट्रा लिया है उसमें यहाँ सिर्फ सिलाई जितना ही एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है। अगर उससे ज़्यादा है तो उसे कट कर लें। अब इस कॉलर को हम सीधा कर लेंगे।
कॉलर को कुर्ती के साथ अटैच करने से पहले कॉलर को एक बार आयरन ज़रूर कर लें। अब पूरे नेक पर हमें इस तरीके से राउंड में इस कॉलर को लगाना है। अब उसके लिए कुर्ती को उल्टा रख दें। अब देखिए वी प्लेकेट से लेकर हमें इस तरीके से कॉलर को स्टिच करना है। जितना हमने सिलाई का रखा है एक्स्ट्रा उतना पूरा सिलाई में अंदर दबाएं। यहाँ तीरे को हमें दोनों साइड इस तरीके से खोल देना है और कॉलर को बिल्कुल लूज इस नेक पर हमें यहाँ स्टिच करना है। कॉलर को बिल्कुल भी खींचे नहीं। अगर कॉलर को आप खींचते हुए स्टिच करेंगे तो वो साइज़ से बड़ा हो जाएगा। अब देखिए इस तरीके से पूरे नेक पर गोल घुमाते जाएं अच्छे से और इस कॉलर को यहाँ फिक्स कर लें। कॉलर की एक स्टिचिंग के बाद अब इसको कुर्ती को सीधा कर लें। सीधा करने के बाद कॉलर को भी हमें बाहर की तरफ घुमाना है। बाहर की तरफ घुमा के अब पूरे कॉलर पर हम किनारी पर स्टिच करेंगे और कॉलर को कंप्लीट कर लेंगे। Collar neck design V placket के साथ कंप्लीट हो चुकी है। फ्रेंड्स, यहाँ प्लेकेट पर एक साइड आप बटन्स लगा दें इस तरीके से। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये collar neck design पसंद आए तो लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा। Thank you watching for this video.